शादी के पहले आता है सीजन शादी.com का आज ही डाउन्लोड कीजिए बिगडी हुई तक देल किसकी है दुनिया में शोरत सूरत या सीरत सूरत या सीरत सूरत या सीरत अच्छी सूरत अच्छी सीरत दोनों है अनमोल हीरे मोती सो नाचांदी इनका नहीं है मोल अच्छी सूरत अच्छी सीरत दोनों है अनमोल हीरे मोती सो नाचांदी इनका नहीं है मोल घर जन्नत है किसकी बतौलत सूरत या सीरत सूरत या सीरत सूरत या सीरत उस दिन हमारी पार्टी मिटिंग थी चीफ मिनिस्टर साप के खिलाफ धरना देना तै करना था इसलिए जल्दबादी में आप से बिना मिले चला आया इसकी माफी चाता हूँ यह हमारी बेटी फौजिया तो मुझे देखकर चौकी क्यों तो फिर वेशीद खुदा करिये वो जिन्दा हो हम इंग्लेंड में हैं वरना इस अन्राजर गुफ्तगू का मज़ा चखा देते हैं फैक्टरी चलती है या बंद होती है ये तो वक्त ही बताएगा पर हाँ आप एक बात जान लीजिए ये फैक्टरी जाती पिजोरियां भरने के लिए नहीं लगाई गई है बलकि इस फैक्टरी का मुनाफ़ा 50% वरकर्स के लिए और 50% गाउं की तरक्तियाद के कामों में एसे भाशन हम रोज देते हैं हमें भाशन देने की आदत है सुनने की नहीं इस फिगवर कीजेगा शायद इसी में आपकी बलाई है च मभावा थ हमाएं माशा आलाफ भैं क्या खूब लिखा आएं रहीं मंतावा बेढ़ वर्बल व बेढ़ा बहुरें बेड़ो बेड़ो, आंगन में लिए चांद के टुकड़े की खड़ी, आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी, हातों में जुलाती है उसे गोद भरी, रहरे के हवा में जो टोका देती है, रहरे के हवा में जो टोका देती है, गुण उठती है खिल खिलाते बच् किया थी मां की ममता और प्यार को किस दिलकर अंदाज में बया किया है इस चायर ने हंदी शायरी में सुर्दाज जी का मुखाम बहुत बुलंदे खास्टोर से वाधसले रसमें तो कोई कभी उनका हमसर नहीं और उर्दू शायरी में रगुपती साय कभी कोई जवाब नहीं उनकी एक रुबाई सुनाता हूं सुनो किस प्यार से दे रही है मीठी मीठी लोरी हिलती है सिडोल बा गोरी गोरी माथे पर सुहाग आखों में रस हाथों में बच्चे के हिंडोले की चमकती डोरी हमें पाथ लाक रुपे भिजवाते हैं सॉरी ये इक्तियार हमें नहीं है I am helpless in certain matters प्लीज दू कॉन्टाइक खान बहादुर साहब बाबा कहीं हमने वजाहत लगा साहब से कोई गुस्ताखी तो नहीं की आज हमें यपीन हो गया है के हमारी बेटी नहायत ही जहीन है क्यों किरपाशंकर जी हमने तो हुझूर आपसे पिछली बार ही कहा था कि पैसे मत भेजी हम भी आपकी राय से मुत्तफिक थे जी लेकिन ये गल्ती हमसे ही सरजद हुई थी हम जानते हैं बेटे किरपाशंकर जी ने आप ही की सेफारिश पर वजाहत को पैसे भीजेते पर जो हुआ सो भुआ अब हम तीनों की यही राय है कि हम उसे पैसे नहीं भीजे हम अब ऐसा ही होगा मैडम जी खान साहब आए ठीक है a यह नहीं आपके लिए मुकरर किया आप बैठी हम यह बैठते हैं अब आप हम यहां बैठते हैं अब आप हमें विदायक रामपाल के बारे में तफसील से बताईगे है किसे मुलकात की अधुन करने के लिए कौन सरमाया लगाता है छब हमारे भी काम होंगे हमसे बहरा कर तो आप ये फैक्टरी नहीं चला सकती है ऐसे भाशन हम रोज देते हैं हमें भाशन देने की आदत है सुनने की नहीं रामपाल को मैं जानता हूं बड़ी अच्छी तरह जानता हूं बुरा आदमी है पैसे कमाने वाला दांदली करके पार्टी के बल भूते पर इलेक्शन जीता है और वोटरों को लुभाने के लिए शोर ज्यादा करता है देखिए जो कुछ भी आप नहीं किया ठीक ही किया अगर इस किसम के लोगों से हम डर गए तो फैक्टरी में सियासी लोगों का राज हो जाएगा विधायक हमारे पास भी जरूर आएगा बाकि आप ये बताईए फैक्टरी का काम तो ठीक चल रहा है ना जी सर, एवरिटिंग इस ओके, नो प्रब्लम और सर, वर्कल्स भी काफी कॉपरेट कर रहे हैं यही तो हम चाहते हैं के हमारे कारीगर, बटाईदार, किसान, सब खुश रहें कर दो हम जिए कर दो झाल झाल मन लागो याज फकीरी में काका कौन पुकार रहा है काका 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 काकाद रहा है तुचंदार अजय रहा है पैट बिटा बिटा भी तुए काँ काका बहुत दूर रहता हूं बहुत दूर रहता हूं अच्छी बात तोच क्या रहा है वो ही फोजिया वो ही जो तेरे साथ पढ़ती थी अक्ली रहगी बच्छा दी सहलाब ने उसका पूरा गर ताभा करती है बिटा उसी ने तु मेरी जान पचाही और अल्ला का करन अखान साब का उन्ही की वियसे मैं आज तेरे सामने बेठा हूँ बिटा उन्होंने फोजिया को अपनी बेटी बना लिया है अब वो कार में घूमती है तो वो फोजिया ही थी का फो यह था रहते हैं अज़ा आप खांडर साब कहा रहते हैं अरे जाइस आपमे मिटा रादानी राइस शेहन अपनी कोठी है वह तो हमें भी नहीं आपके अपकर शपर्जागर के अब तुवारा आज रहा है क्या थे? थे अवेर्ट जी वेगा अ। रखहे। ढोखों धूतिस ऐखने अ ऐसे रहy लूग। वेहति ऑखने को यह जह में अनीत सब्हति हैं सब्रकतर chessE अजहता के टोंदेख वहा है '' डातर सब्सक्राइब क्या है'' कर दो मैं रजब पुर देखने आया था आपके मिलने आया था यहां लोगों से से मिला काका मुझे वापस भी जानाERS फेर आओंग तो मिलूगा फोजिया भी मुझसे मिलने आती है, बिटा, उसे बताऊँगा कर रशीद आये था, बहुत खुश होगी है क्या पता काका, खुश होगी या उदास तो इसा क्यों सुच रहा है, बिटा, काका, अब वो रजबपुर में रहने वाली फॉजिया नहीं, वो खान बाहदर साथ की बेटी है तो गलत सोच रहे है, बिटा, वो बिलकुर नहीं मदली, वो बहुत कुश होगी, अच्छे लिए काम कर, जब तो अगली बार है ना, तुम्हेर साथ चलना, ठीक है काका, अब मैं चलता हूँ खुदा हाफिज चुक अब मैं तुम्हेर को अपनी बेटी बना लिया है, अब हो कार में घूमती है अब मैं अब मैं तुम्हेर साथ में बिटा, खानदानी रहीस, शेहन उनकी अपनी कोठी है अब मैं तुम्हेर से मिल लाती है बिटा, उसे बताओंगा का रशीद है बहुत खुश्यों अब मैं तुने तो कुछ खाया भी नहीं नहीं, दो दिन को आया है और मुँ बना के बैठा है, चल ले, मैं गरम गरम पराठा तुझे खिलाती हूँ मेरे हाथ से खाँ अरे दीदी मैं खा लूँगा, खुद आप परिशानना हूँ मिलाया जमा काका से, कैसे हैं? दीदी वही पुराना फखेराना अंदाज है उनका, दूसरों के काम करना, दूसरों को खुछ देखकर खुछ रहना और हाँ दीदी, अब तो उनका घर भी नया बन गया है सरकार ने बनवाया होगा? नहीं, कोई खान बहादूर सहाब है, उन्होंने ही बनवाया है घर मैं जानती हूँ उन्हें, उन्होंने पडोसी गाउं शहजाद नगर में किसानों के लिए कारखाना भी लगवाया है मैं विश्करने गई थी उन्हें, बहुत हमदर्द इंसान है दीदी, काका कह रहे थे के फौजिया भी वहा रहती है फौजिया? यह हमारी बेटी फौजिया तो वो फौजिया ही थी आप मिल चुकी हैं फौजिया से? सिर्फ देखा था, मैं खान बहादूर साहब के घर गई थी तो वहाँ दो लड़किया आए थी कॉलिज से जिन में से एक बिलकुल फौजिया जैसी लग रही थी तो वो फौजिया ही थी काका ठीक कह रहे हैं फौजिया उनी के घर में रहती है दिरी? आपने कभी तसकरा भी नहीं किया? मैं खुद कनफर्म नहीं थी शक की बात थी ना तू भी सुनकर सोच में पढ़ जाता और पढ़ाई से भी भटक जाता और सोचता रहता फौजिया के बारे में जैसे अब सोच रहा है दीदी ऐसा कभी नहीं होगा वही होगा जो दीदी चाहेंगी फौजिया से मैं दिल से महबबत करता हूँ वो मेरी पहली और आखरी महबबत जरूर है लेकिन जिन्दगी का मकसद नहीं दीदी आपने सिर्फ बेहन का ही नहीं बलकि मा का भी प्यार दिया है मैं जिन्दगी भार आपकी खौईशों का इतराम करूंगा मुझे यकीन है रशीद तुम ऐसा ही करोगे मेरी भी खौईश है कि फौजिया तुम्हारी जीवन साथ ही बने लेकिन लेकिन क्या कहिए ना हमें अब किसी बुरी ख़बर से डर नहीं लगता कहिए क्या कहना चाहतीं दी कहिए कहिए ना दीदी प्लीज अब हालाद बदल चुके है रशीद फौजिया अब खांबहादूर साथ की कोठी में रहती है कार में घुनती है वो अब खांबहादूर जफर उलाख खां की बेटी है तो क्या हुआ अरे हम भी शकुंतला दीदी के भाई है किसी के आगे सर नहीं जुखाएंगे मुझे नहीं लगता दीदी कि फौजिया ऐसा करेगी और अगर वो अपनी हैसियत के मताबिक या फिर फॉर दे सेक आफ सोशल स्टेटस किसी कॉर्पेट फैमिली में शादी करना चाहती है तो कर ले मैं उसकी महबत में देवदास नहीं बनना चाहता अरे शबनम काका के लिए जो कपड़े खरीदे थे वो भी ले क्या हो कितनी देर करती माशालला ऐसा लग रहा है जैसे पिकनिक पर जा रहे हैं कहीं तक्रीब में आना जाना तो होता नहीं है कपड़े भी हमें अहसरत बरी निगाहों से देखते हैं अच्छा कुछ कहते भी होंगे बिलकुल कहते हैं रो रो कर कहते हैं कि हमें गार्मन स्टोर में वापस रखवा आईए कोई कदरदान ले जाएगा तो हमारी इज़त अफजाई तो होगी आपने तो हमें अलमारी में कैट कर दिया है हम जरूर कहते होंगे खूब बाते बनाने लगी हैं खैथ अच्छा किया पहन लिया लैसे रजबपूर में कोई हीरो तो होगा नहीं अरे क्या पता कोई मिल ही जाए सुना है आजकर सडकों पर गली कुचों में घूमते फिर रहे हैं कोई ना कोई टक्रा ही जाएगा और वैसे आज बूरे मिया भी बाबा की साथ बाहर गए हैं गाड़ी हम खुद चला कर लेका जाएं अरे खाने का टिफिन का है मैं लेका है जल्दी काका के लिए इतना लजीज खाना बनाया है कुलसूमबुआ ने और तू यही भूल के जा रही थी तू भी ना चलोग बैठो हमारा गाउ रजबपुर बरबाद हो गया था सहलाव में मगर अब अल्ला की करम से फिर आबाद हो गया और अब तो नए मकान भी बन गये हैं शायद किसी की याद आ रही है वो लड़ना जगड़ना यह तालाब खेत उसके साथ साइकल पर जाना लेकिन आपा अब तो आप शहर वाली हो गई हैं मोटर गाड़ी पर जा रही हैं वो भी खुद चला कर हां खान बहादुर साहब यानि हमारे बाबा की महबबत ने हमें बांध लिया है हमें गाड़ी दिलाई अपनी बेटी बनाया गाड़ी चलाना सिखाया अब उन्हें अकेला पाकर छोड़कर जा भी तो नहीं सकती मन लागे मेरो यार फकीरी में मन लागे मेरो यार फकीरी में और क्या रखा है अमीरी में मन में खाना लेलें नहीं बाद में लेलेंगे मोड़ी को यह तका लागे मेरो यार फकीरी में सेलाम काका इज है अरई शावनम्भी आई है आजजा बटाजा है हमारे खान बादूर साथ कैसे है ठीक है आपको सलाम कहा है अरे हमदाए अन्हों नहों नहुने में याद किया और ये किसमत है हमारी वालेकम सलाम का साथ अल्ला उने हमेशा खुश्छ रखे, लब यूंच दे ये आप क्या बो रहे थे काका? क्या करेंगे काका, इनका क्या बेचेंगे? नहीं बेचा, मैं अपने खेत का अनाज जो है गरीबों में बार देता हूँ सब्सक्राइब बार दूँगा अरे हाँ बिटा अरे खुश्काबरी देनात में तुमको भूली किया? कल रशीद आयगा हाद से कहना देते हैं अक्सर सूरत का जान लेकिन सीरत का ये उचाला होता नहीं है मान कौन पढ़ाए तिल में इज़त सूरत या सीरत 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 हाई मॉम फिरसी चौपिंग झाल झाल